Hello and welcome to knowledge track. Bharat दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है, जानेंगे डिटेल से। तो चलिए शुरू करते हैं। आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अनुसार भारत अब दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। भारत की जीडीपी अब 2.94 ट्रिलियन हो चुकी है, लगभग तीन ट्रिलियन। इस हिसाब से भारत अब दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। दुनिया की पहली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है अमेरिका, दूसरी है चाइना, तीसरी है जापान, चौथी है जर्मनी और पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है इंडिया। अब तक फ्रांस पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था था, तो हमने फ्रांस को पीछे ढकेलते हुए दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हम बन चुके हैं। आपको बता दें कि इस रिपोर्ट का नाम है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, जो जारी करता है आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। और एक रिपोर्ट और जारी करता है आईएमएफ जिसका नाम है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। देखो, किसी भी अर्थव्यवस्था को मापने के कुछ पैमाने होते हैं, जैसे कि जीडीपी है, पीपीपी है। अगर पीपीपी के हिसाब से देखें तो भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, जो कि है 10.51 ट्रिलियन। पीपीपी का मतलब होता है परचेसिंग पावर पैरिटी और जीडीपी का मतलब होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। आपको बता दें कि अमेरिका की पर कैपिटा इनकम 62,794 डॉलर्स है। कोई इंसान एक साल में कितने पैसे कमाता है उसे कहते हैं पर कैपिटा इनकम, है ना। और इंडिया में पर कैपिटा इनकम है सिर्फ 2170 डॉलर्स। तो दोस्तों, अब तक आप, आप समझ गए होंगे कि क्यों अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि जो हमारी यानी कि इंडिया की जीडीपी ग्रोथ इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा है, लगभग सेवन परसेंट। अमेरिका 1871 से अब तक दुनिया की पहली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था रहा है।
जो कि है 21 ट्रिलियन। अगर जीडीपी के हिसाब से देखें तो अमेरिका की economy है भारत से सात गुना ज़्यादा। अगर दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था की बात करें तो चाइना की economy है चौदह पॉइंट चार ट्रिलियन। चाइना की economy ग्रोथ रेट अच्छी खासी है पिछले कुछ दशकों से, और पीपीपी के हिसाब से देखें तो चाइना दुनिया की पहली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है जापान। जापान की जीडीपी है 5.15 ट्रिलियन। दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है जर्मनी। जर्मनी की जीडीपी है 3.86 ट्रिलियन और पीपीपी के हिसाब से देखें तो ये है 4.44 ट्रिलियन। और दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत, जो कि जीडीपी के हिसाब से है 2.94 ट्रिलियन।
अर्थव्यवस्था।
और पीपीपी के हिसाब से देखें तो भारत की पीपीपी है T ten point fifty one trillion. एक बार फिर से हम आपको बता दें कि जीडीपी के हिसाब से भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और पीपीपी के हिसाब से भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। यहाँ पर आपको बता दें कि 1995 से भारत की अर्थव्यवस्था अच्छे तरीके से बढ़ती गई और आने वाले चार साल के अंदर इसे पाँच ट्रिलियन बनाने का सरकार का लक्ष्य है। यहाँ पर एक बात गौर करने जैसी है कि दुनिया की जो अर्थव्यवस्था है, पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था है 86 ट्रिलियन और इसमें भारत का योगदान काफ़ी कम है। 2025-26 तक जर्मनी को ओवरटेक करके हम दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकते हैं और आगे चलकर जापान को ओवरटेक कर हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकते हैं। तो दोस्तों, फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक करना और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।